10th class के जितने भी स्टूडेंट हैं इस वीडियो को ज़रूर देखें। इस वीडियो में आपको मैथ सब्जेक्ट का कंप्लीट सॉल्यूशन देखने को मिलेगा। यदि आपको और भी सब्जेक्ट की वीडियो देखनी है तो मेरे YouTube channel MS education TV के ऊपर जाके देख सकते हैं। यदि आपको PDF download करनी है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले इंस्ट्रक्शंस यानी कि निर्देश। इसमें फर्स्ट पॉइंट है ऑल क्वेश्चंस are compulsory. जितने भी क्वेश्चन दिए गए वो सभी आपको करने जरूरी हैं। Next point question 1 to 11 1 mark के क्वेश्चन है, 12 to 14 2 marks, 15 to 17 3 marks, 18 to 19 5 marks और क्वेश्चन 20 आपका केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन है 4 मार्क्स का। फर्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती? Which of the following can not be probability of an event. जो प्रोबेबिलिटी होती है ये 0 और 1 के बीच में होती है और परसेंटेज में अगर हम इसको देखेंगे तो 0% टू 100%। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, यानी कि ये जो है माइनस में कभी भी प्रोबेबिलिटी नहीं होती, सी ऑप्शन आएगा। क्वेश्चन 2, प्रथम 5 प्राकृतिक संख्याओं का माध्यिका क्या होगा? What would be the median of the first 5 natural number. तो पहले 5 नेचुरल नंबर होते हैं 1, 2, 3, 4 और 5। मीडियन जो होता है बीच वाली टर्म को बोलते हैं, तो यहाँ पे बीच में कौन है? 3। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। क्वेश्चन 3, द्विघात बहुपद x square minus x minus 5 के शून्यांकों का योग होगा, the sum of zeros of quadratic polynomial. तो यहाँ पे देखिए इसको कंपेयर करेंगे a x square plus b x plus में सी। तो यहाँ पे ए की वैल्यू हो जाएगी एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट 1, बी की वैल्यू यहाँ पे -1 और सी की वैल्यू हो -5। हमें अल्फा प्लस बीटा निकालना है तो ये होता है माइनस बी अपॉन ए। तो माइनस बी की वैल्यू हो -1 यहाँ पे और नीचे डिवाइड कर देंगे इसको किससे, 1 से, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा 1। तो क्वेश्चन जो थर्ड है इसका राइट आंसर हो जाएगा अपना ए ऑप्शन। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्वेश्चन 4। क्वेश्चन 4 है, निम्नलिखित में से कौन सी एक अपरिमेय संख्या नहीं है, यानी कि which of the following is not an irrational number. आपको बताना है इनमें से कौन सी इरेशनल नंबर नहीं है। अगर इरेशनल नहीं है तो इसका मतलब यहाँ पे आपको रेशनल नंबर बताना है कि इनमें से कौन सा रेशनल नंबर है जिसको हम p by q की फॉर्म में लिख सकते हैं। तो इसमें देखिए जो पहला है √2, ये आपका इरेशनल नंबर है, तो यहाँ पे रेशनल और इरेशनल को जोड़ेंगे तो इरेशनल आएगा। √5 ये भी आपका इरेशनल है, तो इसमें जो √8 है इसकी भी जो है कंप्लीट वैल्यू नहीं निकलती, इसलिए ये भी इरेशनल है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा अपना सी ऑप्शन। कैसे होगा, तो देखिए 3 प्लस 16 को हम लिख सकते हैं 4, 16 का जो स्क्वायर रूट होता है प्लस माइनस 4 होता है, तो यहाँ पे प्लस लिखेंगे माइनस लिखेंगे तो भी जो अपना आंसर है क्या आएगा, पी बाई क्यू की फॉर्म में आएगा, क्योंकि इनके नीचे हम 1 रख सकते हैं। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा अपना सी ऑप्शन, 3 प्लस √16। आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है ये कौन सा नंबर है, 4.6767767777। आपको बताना है ये रेशनल नंबर है या फिर इरेशनल नंबर है। ज़रूर कमेंट सेक्शन में इसका आंसर दें।
क्वेश्चन 5, वर्ग अंतराल 40 से 80 का वर्ग चिन्ह क्या होगा? The class mark of the class interval, यहाँ पे क्लास इंटरवल है, इसका क्लास मार्क बताना जिसको हम मिड वैल्यू बोलते हैं। तो उसके लिए क्या करेंगे, जो क्लास है इसके अपर लिमिट और लोअर लिमिट दोनों को ऐड करके 2 से डिवाइड करेंगे। डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा ये अपना 60। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। क्वेश्चन 6, बहुपद दे रखा अपने पास px 4x square plus 4x plus 1, इसके अधिकतम शून्य अंक होंगे। पॉलिनोमियल दिया हुआ है, इसके मैक्सिमम नंबर ऑफ जीरो क्या होंगे? तो ये जो पॉलिनोमियल है आपकी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है, क्योंकि यहाँ पे जो वेरिएबल है इसकी हाईएस्ट पावर कितनी है 2, तो इसके नंबर ऑफ जीरोज भी यहाँ पे कितने होंगे 2। B option right. Question 7, ये फिलिंग the blank है। दो समरूप त्रिभुज की भुजाएं दे रखी हैं 4:9 के अनुपात में, इन त्रिभुजों के क्षेत्रफल का अनुपात होगा। The sides of two similar triangle are in ratio. अगर साइड का रेशियो दे रखा हो तो हमें एरिया का रेशियो निकालना है, तो हम इनका स्क्वायर कर लेंगे, साइड का स्क्वायर करेंगे तो 16:81 आएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन 8, बिंदु दे रखी है -2 -3, ये कौन से क्वाड्रेंट में है? तो आपको याद रखना है यहाँ पे जो फर्स्ट क्वाड्रेंट है, देखिए x, इसमें जो x axis, इधर x minus का हो जाएगा आपका x dash, ऊपर y नीचे y dash. पहला जो क्वाड्रेंट होगा इसमें दोनों क्या रहेंगे पॉजिटिव, दूसरे वाले में x negative y positive, तीसरे वाले में दोनों नेगेटिव और चौथे वाले में x positive और y negative. तो ये हो जाएगा। तो अपना दोनों नेगेटिव हैं तो ये कौन से क्वाड्रेंट में है आपका थर्ड क्वाड्रेंट में। आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है जो ओरिजिन होता है, ओरिजिन के कोऑर्डिनेट क्या होते हैं, कमेंट सेक्शन में बताएं। क्वेश्चन 9, यदि px अपने पास 0.03 है तो P not E का मान बताना है। तो यहाँ पे देखिए P of E का मतलब क्या है कि प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट प्लस में P of not E, आप इसको बार भी लिख सकते हैं, इस प्रकार लिख सकते हैं, या फिर आप जो इसको लिखेंगे not E, not E का मतलब होता है नहीं होने की प्रायिकता, दोनों का सम क्या होगा 1। तो यहाँ पे जो पी ई की जो वैल्यू आगे जाके माइनस हो जाएगी, 1 में से माइनस करेंगे तो ये आएगा 0.97। नेक्स्ट है क्वेश्चन 10, संख्या 210 का अभाज्य गुणनखंड के रूप में जो है दर्शाई, express 210 at the product of prime factors. तो यहाँ पे इसको आप जो इस तरीके से करना है, 2 से डिवाइड करेंगे यहाँ पे आ जाएगा, फिर 3 से करेंगे, फिर 5 से करेंगे, तो इसका मतलब जो इसको रिप्रेजेंट करेंगे 2 multiply 3 multiply 5 multiply 7। Question 11, अभिकथन और कारण आधारित प्रश्न दिया गया, असर्शन रीजन बेस्ड क्वेश्चन। तो यहाँ पे y³ minus 7 एक त्रिघात बहुपद है, बिल्कुल सही है। रीजन है कि तीन घात वाले बहुपद को त्रिघात बहुपद कहते हैं, ये भी ट्रू और इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अभिकथन और कारण दोनों सही है और कारण अभिकथन की सही व्याख्या है। नीचे इंग्लिश में देखिए यहाँ पे क्वेश्चन 11, असर्शन दे रखा है कि y³ minus 7 is a cubic polynomial. Reason है the polynomial of a degree 3 is called a cubic polynomial. तो यहाँ पे इसका जो राइट आंसर हो जाएगा both assertion and reason are true and reason is correct explanation of assertion.
नेक्स्ट है क्वेश्चन 12, के का वह मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए द्विघात समीकरण के दो बराबर मूल हैं। Find the value of k for which the quadratic equation यहाँ पे दे रखी है हैज टू इक्वल रूट्स। तो अगर इसको कंपेयर करेंगे किसके साथ, a x square plus b x plus में सी, तो यहाँ पे ए की वैल्यू 3, बी की के और सी की 3। जो डिस्क्रिमिनेंट होता है ये होता है b square minus 4ac, और अगर इसके रूट दोनों इक्वल हैं तो यहाँ पे इसका मतलब ये किसके इक्वल हो जाएगा, 0 के। तो यहाँ पे बी स्क्वायर का मतलब क्या है, k square minus 4ac, solve करेंगे तो यहाँ पे के की वैल्यू आएगी plus minus 6। Question 13, find the distance between, यहाँ पे दो पॉइंट दे रखे इनके बीच की डिस्टेंस निकालनी है। तो यहाँ पे एक x1 हो जाएगा, पहला जो पॉइंट है ये x2 हो जाएगा -1, y1 होगा 7 और y2 हो जाएगा 3। यहाँ पे डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करना ये होता है x square minus y sorry x2 minus x1 का square plus y2 minus y1 का स्क्वायर, और इसका कंप्लीट का क्या आएगा यहाँ पे स्क्वायर रूट। अब सारी वैल्यू रख लेंगे, सोल्व करेंगे तो यहाँ पे अपने पास आ जाएगा √32, √32 को जब और सोल्व करेंगे तो आएगा 4 √2। नेक्स्ट है question 14, how many 3 digit number are divisible by 7। 7 से कितने डिवाइड होने वाले 3 डिजिट के कितने नंबर हैं? तो 7 से डिवाइड होने वाले वैसे तो बहुत सारे नंबर होते हैं, लेकिन 3 डिजिट का सबसे पहला नंबर हो जाएगा 105, उसके बाद 112 और लास्ट में जो 3 डिजिट का नंबर होगा यहाँ पे 7 से डिवाइड होने वाला ये हो जाएगा 994। तो यहाँ पे देखिए ए की वैल्यू आ गई पहली टर्म, कॉमन डिफरेंस निकालेंगे, सेकंड में से फर्स्ट को घटाएंगे 7, और लास्ट जो टर्म है ये अपने पास है 994। अब यहाँ पे आपको जो है फॉर्मूला यूज़ करना पड़ेगा, nth term अगर आपको निकालनी है तो यहाँ पे फॉर्मूला हो जाएगा a n is equal to a plus n minus 1 into d। तो यहाँ पे जो भी वैल्यू दे रखी है इसको हम रख लेंगे, रखने के बाद इसको सोल्व करेंगे। तो देखिए यहाँ पे ए की वैल्यू है 105, यहाँ पे एन की डी की वैल्यू है 7, सोल्व करेंगे तो यहाँ से एन की वैल्यू आ जाएगी 128। तो इसमें टोटल जो टर्म होंगी 128 हो जाएंगी, जो 7 से डिवाइड होंगी 3 डिजिट के नंबर। नेक्स्ट है क्वेश्चन 15, द्विघात बहुपद दे रखा है जिसके शून्य अंक ज्ञात करें और शून्य और गुणांक के बीच का संबंध स्थापित करें। Find the zeros of the quadratic polynomial and verify the relation between the zeros and coefficient. तो यहाँ पे इसके फैक्टर करेंगे, फैक्टर करने के बाद यहाँ से x की वैल्यू आएगी 5 और 4, एक को अल्फा मानेंगे और एक को बीटा मानेंगे। तो यहाँ पे रिलेशन जो होता है अगर हम इन दोनों को ऐड करते हैं तो ये आता है 9, 5, 5 और 4 को। डायरेक्ट जो फॉर्मूला होता है जो हम यूज करते हैं इसको लिखते हैं -b by ए, ये भी कितना आएगा 9। इसी प्रकार अल्फा और बीटा की मल्टीप्लाई करेंगे 20 आएगा और ये होता है सी अपॉन ए, तो भी कितना आएगा 20। इस प्रकार यहाँ पे वेरीफाई करना आपको।
क्वेश्चन 16, निम्नलिखित रैखिक समीकरण युग्म को हल कीजिए। Solve the following pair of linear equation. तो यहाँ पे देखिए 3x by 2 minus 5y upon 3 is equal to -2। दूसरी यहाँ पे है x upon 3 plus y by 2 is equal to 13 by 6। तो पहले वाली को यहाँ पे 6 से मल्टीप्लाई कर लेंगे और इसी प्रकार दूसरी जो है यहाँ पे 6 से मल्टीप्लाई करेंगे। सोल्व करने के बाद अपने पास दो इक्वेशन आ जाएंगी। अब यहाँ पे कोफिशिएंट जो है पहले से क्या दे रखा अपना इक्वल आ गया, यहाँ पे x का कोफिशिएंट इक्वल हो गया। तो हम क्या करेंगे, जो 3 इक्वेशन इसको 4 में से क्या करेंगे माइनस, माइनस करने के बाद यहाँ पे 47y बचेगा 141 के y की वैल्यू आएगी 3। y की वैल्यू जो 3 है इसको इक्वेशन 1 में रख देंगे। यहाँ पे आपको ऊपर इक्वेशन 1 दिख रही होगी, या 2 में भी रख सकते हैं, 3 4 किसी में भी रख लीजिए। जब सोल्व करेंगे तो यहाँ से अपने पास x की वैल्यू आ जाएगी 2। तो यहाँ पे जो इसका राइट आंसर हो जाएगा x की वैल्यू 2 है और y कितना है 3। नेक्स्ट है क्वेश्चन 17, सिद्ध कीजिए कि √3 एक अपरिमेय संख्या है। Prove that √3 is a irrational number. तो सबसे पहले देखिए let us assume √3 is a rational number. इसको √3 को एक रेशनल नंबर मान लीजिए। तो √3 इक्वल टू हो जाएगा p upon q। P और q जो है को प्राइम नंबर है। को प्राइम नंबर वो होते हैं जिनका HCF 1 हो, यानी कि उनमें कोई भी कॉमन फैक्टर ना हो। यहाँ पे q not equal to 0 है, तो यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये √3 आगे जाके q से के साथ मल्टीप्लाई होगा। दोनों साइड स्क्वायर करेंगे तो p square is equal to 3q square. तो इसका मतलब जो p square है ये 3 से डिवाइड होता है, तो इसका मतलब जो p है वो भी 3 से डिवाइड होगा। तो यहाँ पे p की वैल्यू जो है 3 हम रख लेंगे और ये जो वैल्यू है उठा के आपको फर्स्ट इक्वेशन में रखनी है जहाँ पे p है। स्क्वायर करेंगे तो 9m square बराबर आएगा 3q square, 3m square q square आएगा, क्योंकि 3 से इसको काटेंगे तो 3 पे कटेगा। इसका मतलब यहाँ पे q square है ये भी 3 से डिवाइड हो रहा है, तो जो q है ये भी 3 से क्या होगा डिवाइड। इसका मतलब p और q दोनों 3 से डिवाइड हो रहे हैं, तो इनका कॉमन फैक्टर आ गया 3। This contradicts our assumption that they are co prime number. हमने स्टार्टिंग में माना था कि ये को प्राइम नंबर है, लेकिन इनका कॉमन फैक्टर कितना आ गया 3। Therefore p by q is not a rational number, hence √3 is a irrational number. आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना जो पाई है ये आपका रेशनल नंबर है या इरेशनल नंबर है, ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएं। नेक्स्ट है क्वेश्चन 18, 5 वर्ष पहले नूरी की उम्र सोनू से 3 गुना थी, 10 वर्ष बाद नूरी की उम्र सोनू से 2 गुनी हो गई, तो नूरी और सोनू की वर्तमान एज बताइए। 5 years ago Noori was thrice as old as Sonu, 10 years later Noori will be twice as old as Sonu, how old are Noori and Sonu. तो यहाँ पे नूरी की प्रेजेंट एज x मान ली, सोनू की y हो गई, तो 5 साल जो पहले है नूरी x minus 5 होगी और सोनू हो जाएगा y minus 5। Question के अकॉर्डिंग ये 3 टाइम्स है, तो यहाँ पे सोल्व करेंगे तो पहली इक्वेशन आ जाएगी x minus 3y is equal to -10। अब अगर 10 साल बाद की बात करें तो 10 साल के बाद नूरी हो जाएगी x plus 10 की और सोनू हो जाएगा y plus 10। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे 2 गुना हो जाता है तो यहाँ पे सेकंड इक्वेशन आ जाएगी। अब फर्स्ट और सेकंड दोनों को जब सोल्व करेंगे आपस में घटाएंगे तो y की वैल्यू 20 आएगी। Y की वैल्यू को हम इक्वेशन 1 या 2 में रख लेंगे, इसमें रख लेते हैं, इसमें रखेंगे तो यहाँ से x की वैल्यू आएगी 50। तो इसमें यहाँ पे अपना जो राइट आंसर हो जाएगा, नूरी की एज कितनी हो जाएगी 50 ईयर और सोनू की एज हो जाएगी 20 ईयर्स। नेक्स्ट है question 19, the median of the following data is. Median दे रखा है यहाँ पे x और y की वैल्यू बतानी है और इसकी फ्रीक्वेंसी है 100। मैं एक बार जूम करके आपको ये टेबल दिखा देता हूँ, देख लीजिए यहाँ पे इस टाइप से जो है टेबल है ये, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी दे रखी है, x और y भी दे रखे हैं। तो यहाँ पे कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालनी है तो इसमें नंबर वाइज क्या करेंगे ऐड, पहले नंबर वाइज जो टर्म है उनको ऐड करते जाएंगे, लास्ट में जब देखेंगे तो अपने पास ये आ जाएगा सभी का सम 76 प्लस x plus y, और ये जो है आपको पता होगा 100 के इक्वल है क्योंकि फ्रीक्वेंसी है। तो बस यहाँ पे आप सोल्व कर लेते हैं। देखिए तो n की वैल्यू यहाँ पे कितनी हो जाएगी 100, n की वैल्यू 100 होगी। अब फॉर्मूले के लिए हमें n/2 की वैल्यू चाहिए 50 है, तो यहाँ से x और प्लस y की वैल्यू 24 आ गई। मीडियन क्लास होगी 525 जो कि 500 और 600 के बीच में है, तो L की वैल्यू 500 है, lower limit, F 20, CF 36 plus x, और यहाँ पे आगे आ जाएगा h is equal to 100। अब यहाँ पे मीडियन निकालने का फॉर्मूला होता है L plus n/2 minus CF और इसको डिवाइड करेंगे F से और मल्टीप्लाई में H। अब सारी वैल्यू रख लीजिए, वैल्यू रखने के बाद यहाँ से अपने पास x की वैल्यू आएगी और यहाँ पे x की वैल्यू आप देख सकते हैं कितनी आएगी 9। x की वैल्यू 9 आ गई तो y निकालेंगे तो y आ जाएगा अपना 15। नेक्स्ट है question 20, India is competitive manufacture location due to लोग। यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है ये आपका दे रखा है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, यानी कि जो एपी है उससे जो है ये क्वेश्चन दिया गया है आपका। इसमें यहाँ पे जो है प्रोडक्शन बताई गई है टीवी जो सेट है फैक्ट्री के अंदर। यहाँ पे देखिए मेन जो पॉइंट है उसको हम डिस्कस कर लेते हैं कि 16,000 टीवी सेट बनते हैं 6 साल में और 22,600 बनते हैं 6 साल में नहीं छठे साल में, और ये 9th साल में, इस प्रकार है। तो यहाँ पे देखिए इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए हैं। सबसे पहला तो यही है कि find the production at starting, starting में प्रोडक्शन कितना था यानी कि ए की वैल्यू। तो यहाँ पे ना जो टर्म है इसका फॉर्मूला यूज़ करेंगे A n is equal to A plus n minus 1 into D। तो 6th term हो जाएगी A plus 5D 16,000, 9th term हो जाएगी A plus 8D 22,600 यानी कि 22,600। आप आपस में यहाँ पे इक्वेशन 1 और 2 को एक दूसरे के साथ सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ए से ए कट जाएगा। तो यहाँ पे अपने पास जो डी की वैल्यू आएगी 2200, डी की वैल्यू जो है इसको 1 में रख दीजिए या 2 में रख दीजिए। यहाँ से अपने पास सोल्व करेंगे तो ए की वैल्यू आएगी, ए की वैल्यू आ जाएगी 5000। तो पहले क्वेश्चन का आंसर होगा 5000। इसमें सेकंड पार्ट है प्रोडक्शन ड्यूरिंग 8th year, 8वें साल प्रोडक्शन क्या है तो A plus 7D, ए की वैल्यू 5000 और यहाँ पे डी की वैल्यू 2200 है, तो ये 8 का मतलब क्या है कि 20,400।
नेक्स्ट है क्वेश्चन 3, थर्ड क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, what is the total production in the year of first 3 year। पहले 3 साल में टोटल प्रोडक्शन कितनी हुई, तो ये फॉर्मूला है S N is equal to n by 2 into 2a plus n minus 1 into d। इसका यूज़ करेंगे, ए की वैल्यू रख लेंगे, एन की वैल्यू रख लेंगे, सब सोल्व करेंगे तो यहाँ से आ जाएगी अपने पास 21,600। अब नेक्स्ट है यहाँ पे in which year the production is 29,200, कौन से साल में जो प्रोडक्शन 29,200 है, तो यहाँ पे फॉर्मूला यूज़ करेंगे A N is equal to a plus n minus 1 into d। तो यहाँ पे जब सोल्व करेंगे तो एन की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पे 12, यानी कि जो 12वां साल होगा उसमें जो प्रोडक्शन होगी वो हो जाएगी 29,200। यहाँ तक वीडियो अपनी कंप्लीट हो चुकी है। वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। यदि आपको और भी वीडियो देखनी है तो मेरे YouTube channel MS education TV के ऊपर जाके देख सकते हैं। Thanks for watching.